kashish news के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ शिखा सरोज सिंह। आज हम बात करने जा रहे हैं कि कौन बनेगा बिहार का मुख्य सचिव और कौन होगा प्रदेश का अगला DGP. सबसे पहले बात करते हैं मुख्य सचिव की, तो बिहार के मौजूदा मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा 31 अगस्त को रिटायर हो रहे हैं और ऐसे में ये चर्चा शुरू हो गई है कि नया मुख्य सचिव कौन होगा। क्या ब्रजेश मेहरोत्रा का ही कार्यकाल बढ़ाया जाएगा या फिर उनकी जगह कोई और लेगा, कोई दूसरा रिप्लेस करेगा, तो वो लकी आईएएस ऑफिसर आखिर कौन होंगे। चलिए हम आपको बताते हैं और ये जानकारी देने की कोशिश करते हैं कि नए मुख्य सचिव की दौड़ में कितने और कौन-कौन आईएएस ऑफिसर्स शामिल हैं। सबसे पहला नाम है चैतन्य प्रसाद का। इनके अलावा कई और नाम ऐसे हैं जो इस रेस में बने हुए हैं और उनमें संजय कुमार, एस सिद्धार्थ, प्रत्यय अमृत, KK Pathak और राजित पुन्हानी शामिल हैं। और फहरिस्त यहीं खत्म नहीं होती है। जी हाँ, बिहार कैडर के 15 आईएएस अधिकारी मुख्य सचिव स्तर के हैं और इनमें से 7 अधिकारी वर्तमान में राज्य में अलग-अलग विभागों में अपर मुख्य सचिव के रूप में तैनात हैं, जबकि 8 अन्य केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर डिफरेंट डिफरेंट मंत्रालयों के सचिव के पद पर तैनात हैं। हालांकि एक बड़ी जानकारी ये भी सामने आ रही है कि CM Nitish कुमार ब्रजेश मेहरोत्रा को सेवा में विस्तार दे सकते हैं। अगर ऐसा ही होता है तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है। वैसे भी ब्रजेश मेहरोत्रा के बारे में कहा जाता है कि वो CM Nitish कुमार के गुड बुक में हैं और नीतीश उन पर बहुत भरोसा करते हैं। चूंकि बिहार में सरकार एनडीए की है और बीजेपी सरकार की अहम पार्टनर है, लिहाजा बीजेपी की भी सहमति जरूरी होगी। खबरों की माने तो बीजेपी को भी इससे कोई ऐतराज नहीं है। वैसे भी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर गए अमृतलाल मीना, सुनील बर्थवाल, अंशुली आर्य और सुजाता चतुर्वेदी जैसे अधिकारी के बिहार लौटने और मुख्य सचिव बनने की संभावना कम है। अगर इसको माइनस कर देते हैं तो बच जाते हैं चैतन्य प्रसाद, संजय कुमार, एस सिद्धार्थ, प्रत्यय अमृत, KK Pathak और राजित पुन्हानी। खबरों की माने तो किसी तरह अगर ब्रजेश मेहरोत्रा के सेवा विस्तार में कोई दिक्कत पेश आती भी है तो उस सूरत में चैतन्य प्रसाद के रूप में बिहार को नया मुख्य सचिव मिल सकता है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव रहकर सुर्खियां बटोर चुके KK Pathak के नाम की भी चर्चा खूब हो रही है। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि CM Nitish कुमार ने सोची समझी रणनीति के तहत KK Pathak को शिक्षा विभाग से हटाया था ताकि विवाद ठंडा पड़ने के बाद उन्हें मुख्य सचिव बनाकर वापस लाया जा सके। वैसे भी इस बात से इनकार तो नहीं किया जा सकता कि KK Pathak एक ईमानदार अधिकारी हैं और उन्होंने शिक्षा विभाग सहित जिस भी डिपार्टमेंट की बागडोर संभाली है उसे पूरी तरह से बदल कर रख दिया है।
ये बात और है कि उनके कई फैसले विवादों में रहे और उन पर सवाल भी उठे हैं। वैसे तमाम अटकलबाजियों और कयासों से इतर CM Nitish कुमार कोई चौंकाने वाला नाम बतौर मुख्य सचिव के लिए आए तो आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि CM Nitish कुमार इसीलिए जाने जाते रहे हैं और कई बार उन्होंने ऐसा किया भी है। जिनका नाम मीडिया में चलता है उनकी जगह किसी ऐसे नामों को आगे कर देते हैं जिस पर किसी की नजर ही नहीं होती है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हो सकता है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। दूसरी खबर है डीजीपी भट्टी की, और इनके बारे में अगर बताएं तो ये खबर है कि दिसंबर 2022 में बिहार के डीजीपी का पद संभालने वाले आरएस भट्टी ने केंद्रीय प्रतिनियुक्ति की मांग की है। वैसे इसकी आधिकारिक पुष्टि किसी ने नहीं की है, लेकिन अगर वाकई इस खबर में दम है तो फिर 15 अगस्त के बाद बिहार को नए डीजीपी मिलने की संभावना है। हालांकि आरएस भट्टी सितंबर 2025 तक इस पद पर बने रह सकते हैं। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी विनय कुमार, आलोक राज और शोभा अहोतकर नए डीजीपी के लिए इस रेस में सबसे आगे बताए जा रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईपीएस अधिकारी विनय कुमार वर्तमान में बिहार पुलिस भवन निर्माण निगम में डीजी के रूप में कार्यरत हैं और 1990 बैच के अधिकारी शोभा अहोतकर बिहार होमगार्ड और फायर ब्रिगेड की डीजी हैं, जबकि उन्नीस सौ नवासी बैच के आलोक राज बिहार सतर्कता ब्यूरो के डीजी हैं। और इधर इन प्रमुख नियुक्तियों की प्रतीक्षा के बीच राज्य सरकार ने कुछ आईएएस अधिकारियों के तबादले और अतिरिक्त प्रभार की घोषणा की है। patna के आयुक्त और भवन निर्माण विभाग के सचिव कुमार रवि को मुख्यमंत्री सचिवालय में सचिव के रूप में स्थानांतरित कर दिया गया, जबकि उन्हें भवन निर्माण विभाग के सचिव के रूप में अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। मयंक वरवड़े कुमार रवि की जगह patna के नए आयुक्त बनाए गए हैं और इनके अलावा वंदना प्रेयसी और पंकज पाल को भी नए विभाग आवंटित किए गए हैं। ऐसे ही तमाम खबरों से अपडेटेड रहने के लिए kashish news के साथ बने रहिए। नमस्कार।